दोस्तों, अगर आपका जो बजट है वो है 10 लाख रुपए का और आप एक ऐसी गाड़ी चाहते हो जिसमें आपको सेफ्टी मिल जाए, फीचर्स मिल जाए और माइलेज भी आपको मिल जाए, अंदर स्पेसिंग भी आपको मिल जाए और suv वाला लुक भी आपको मिल जाए, तो आज आपका यत्तू भाई आपको एक ऐसी गाड़ी दिखाने वाला है। वैसे लोगों को देखिए आप समझ चुके हो, लेकिन जो गाड़ी का वेरिएंट है वो ऐसा वेरिएंट है जिसके अंदर आपकी सारी चीज़ें आ जाएंगी, ठीक है। जो भी आपके शौक है ना, सारे के सारे पूरे होने वाले हैं। तो आपको क्या करना है, वीडियो को एंड तक जरूर से देखना है, अच्छे लगेगी लाइक कर देना, सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना, क्योंकि हम लोग दस हज़ार सब्सक्राइबर के बहुत ही ज़्यादा पास हैं। शुरू करते हैं वीडियो को। अभी तक आपने मेरे चैनल में Nissan magnite वाली देख ली है जो कि है इसका XV वेरिएंट। फिर हमने ब्लैक वाली करी थी जो कि है इसका एक्सएल वेरिएंट। आज हम बात करने वाले टॉप एंड वेरिएंट के बारे में जो कि है XV premium वेरिएंट। क्या प्राइस जा रहा है? एक्स शोरूम पड़ जाती है ये आठ लाख उनसठ हज़ार रुपये की, eight lakh fifty nine thousand rupees की। ऑन रोड पड़ जाती है दस लाख रुपये की। दस लाख रुपए में भाई साहब क्या कुछ नहीं मिल रहा है आपको। Lightning setup bi xenon projector, indicators, LED DRLs, fog lamp भी आपको देखने को मिल जाते हैं एलईडी में। तो यहाँ पर अगर देखा जाए तो लाइटिंग सेटअप एलईडी में ही आपको देखने को मिल जाता है। और एक और चीज़ दिखाऊं, Nissan के लोगों के नीचे आपको मिल जाता है कैमरा। बाकी जो गाड़ी का लुक है वो नेक्स्ट लेवल है। दस लाख रुपए में जहां पर आपकी जो hatchback है उनका सेकंड टॉप मॉडल आ रहा है, वहां पर इस गाड़ी का आपको टॉप मॉडल मिल जाता है टन्स ऑफ फीचर्स के साथ। चौड़ाई देख लो कितनी ज़बरदस्त है। इंजन की बात करूंगा, नेचुरल एस्पिरेटेड इंजन है। क्या निकालता है पावर 71 की BHP, 96 NM का टॉर्क। कम लग रहा है, थोड़ा सा पैसा ज़्यादा देना पड़ेगा, आपको टर्बो भी मिल जाता है। लेकिन मेरे हिसाब से अगर माइलेज चाहिए तो बहुत ही सही इंजन है। वारंटी की बात करता हूँ, दो साल चालीस हज़ार किलोमीटर की वारंटी, जिसे आप एक्सटेंड यहाँ पे करा सकते हो। कंपनी इसमें क्लेम करती है उन्नीस का माइलेज। आ जाते हैं साइड प्रोफाइल में। साइड प्रोफाइल से देखते हो तो भाई फीचर्स की ना झड़ी लगा दी है। सोलह इंच के टायर मिल जाते हैं, कंपनी इसमें दे रही है CEAT secure drive tyre, complete tyre setup है। एक सौ पचानवे साठ आठ सोलह का ORVM जो है फोल्ड हो जाते हैं, एडजस्ट हो जाते हैं, ग्लॉस ब्लैक में है। नीचे साइड देखोगे तो एक और कैमरा मिल जाता है, तो 360 डिग्री कैमरा मिल ही रहा है। ड्राइवर साइड को ड्राइवर साइड रिक्वेस्ट सेंसर मिलेगा, क्रोम की बिडिंग गई हुई है, roof rail, shark fin antenna. और अगर अंदर से दिखाता हूँ तो ORVM जो है फोल्ड एडजस्ट वगैरह सब हो जाएंगे। फ्यूल टैंक की बात करता हूं तो 40 लीटर का आपको फ्यूल टैंक देखने को मिलता है। और ग्राउंड क्लियरेंस की बात करता हूं तो 205 mm का ग्राउंड क्लियरेंस मिलता है। तभी मैंने कहा था अगर आपको एक ऐसी गाड़ी चाहिए 10 लाख के अंदर जिसमें आपको सारी चीजें मिल जाए तो ये वो गाड़ी है। सेफ्टी की बात करता हूँ, 4 स्टार एशियन एनकैप रेटिंग है। बाकी फीचर्स की बात अंदर करूंगा, पीछे लेके चलता हूँ। पीछे से लुक देखो भैया, कुछ इस तरीके से बनता है। फीचर सारे मिल जाएंगे, wiper, defogger, spoiler, light, camera आपको देखने को मिल जाएगा यहाँ पे इस तरीके से। चार पार्किंग सेंसर मिल रहे हैं और जो पीछे का डिफ्यूजर है वो भी आपको काफी स्पोर्टर मिल जाता है। लाइट जो है ये कंप्लीट तरीके से एलईडी में रखी गई है। बाकी बूट स्पेस की बात करता हूँ तो अंदर आपको मिल जाती है 336 लीटर की बूट स्पेस, जहाँ पे आपको लाइट की फंक्शनैलिटी मिल जाएगी और उसके साथ आपको पार्शियल ट्रे भी मिल जाती है। 60-40 स्पीड सीट का भी ऑप्शन मिल जाता है। एक्सटीरियर से चेकआउट कर लिया है, इंटीरियर से देखते हैं क्या क्या चीज़ें मिल रही है। और भाई इंटीरियर देखो, सिंगल टोन में रखा है। स्टीयरिंग में आपको मिल जाता है लेदर ऐप, क्रूज कंट्रोल का ऑप्शन, ट्रैक्शन को ऑफ करने का डेडिकेटेड बटन। बाकी यहाँ पे सॉफ्ट टच मिल जाता है, पानी की बोतल, डॉक्यूमेंट, स्पीकर आपको देखने को मिल जाते हैं। सीट जो है ये लेदर, प्लस फैब्रिक देखने को मिलती है और सीट हाइट एडजस्टमेंट देखने को मिलता है। सीट में कोई भी दिक्कत नहीं है, सीटिंग कंफर्ट बहुत ही टॉप नॉच है। डिटेल में जानना है एक्सवी वाली वीडियो देखो, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ पे आपको डिटेल में समझ में आएगा। यहाँ पर अगर आप देखते हो तो आपको इस तरीके से यहाँ पे आर्मरेस्ट मिल जाता है और हैंड ब्रेक में भी आपको लेदर की स्टिचिंग देखने को मिल जाती है। स्टार्ट स्टॉप बटन मिल रहा है, आठ इंच की डिस्प्ले मिलती है जो Android Auto Apple CarPlay support करती है। ऑटोमेटिक एसी देखने को मिलेगा, मैनुअल डिमिंग आईआरवीएम देखने को मिल जाता है। बाकी अगर मैं ग्लव बॉक्स दिखाता हूँ तो यहाँ पे स्पेसिंग चेकआउट करो, कितनी जबरदस्त है, ऊपर से लाइट की फंक्शनैलिटी मिल जाती है। अगर मैं अदर सेफ्टी फीचर्स की बात करता हूँ तो आपको दो एयरबैग्स मिल रहे हैं, ABS, EBD, TPMS, brake assist, hill hold control, traction control जैसे सेफ्टी फीचर्स देखने को मिलते हैं। एक बार पीछे की सीट में चलते हैं, देखते हैं क्या कुछ मिल रहा है। तो डोर में देखें सॉफ्ट टच देखने को मिलेगा, स्पीकर, पानी की बोतल कैरी कर सकते हो। बाकी यहाँ पर देखो लेदर प्लस फैब्रिक या पॉजिटिव मिल जाती है। दो दो आपको हेडरेस्ट मिल रहे हैं, सिक्सटी फोर्टी स्प्लिट सीट का ऑप्शन मिल रहा है। सेंटर में खोलता हूँ इसको नीचे में तो यहाँ पर आपको मिल जाता है दो कप रखने की फैसिलिटी। बाकी यहाँ पर आपको पीछे की तरफ एसी वेंट भी मिल जाता है और नीचे की साइड अगर आप देखोगे तो आपको चार्जिंग सॉकेट मिल जाएगा। तभी मैंने कहा था अगर आपको एक ऐसी गाड़ी चाहिए जिसमें आपको सारे फीचर चाहिए तो वो ये गाड़ी बनती है। और मेरे को ऐसा लगता है कि भाई दस लाख रुपए की ना कोई hatchback लेने से लाख गुना बेटर है कि आप Nissan की magnite ले लो। एक तो आपका स्टेटस सिंबल ना अच्छा खासा बढ़ जाएगा, कोई भी नहीं कह सकता कि यार ये गाड़ी दस लाख रुपए की है, सबको लगेगा पंद्रह लाख सोलह लाख रुपए का सौदा है। तीन सौ साठ डिग्री कैमरा की फंक्शनैलिटी मिल रही है, बात ही अलग लेवल की बन जाती है। बाकी आपको जो भी सोचना रहेगा मुझे कमेंट करके जरूर से बताना और मैं मिलता हूँ आपको बहुत जल्दी ऐसे नई वीडियो के संग। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।